खमा गणे किसान साथियों, मेरा नाम Gamer Singh Ranawat है और आप देख रहे हैं kheti-kisani यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं चारों तरफ बादल छा रहे हैं, आप देख लीजिए, यानी कि पूरे आकाश में बादल ही बादल छा रहे हैं। शायद सूरज भी बता देता हूं मैं आपको, ये सूरज है, यानी कि सूरज दिखाई भी नहीं दे रही है, थोड़े से दिखाई दिए अब। और अभी मैं यहाँ पर सिंचाई कर रहा हूँ। आज के वीडियो में मैं ये चीज़ बताने वाला हूँ कि Sor urja यानी कि Solar, अगर आप खेत पर Solar लगाते हैं तो क्या वो बादल छाते हैं तब चलेगा या नहीं चलेगा। तो देखिए, किसी के कहने से और किसी से देखने से या पढ़ने से वो मज़ा नहीं आता है। अपन आज लाइव देखने वाले हैं कि वास्तविक में चलता है या नहीं चलते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं ये मेरे फार्म हाउस पे यहाँ पर Solar लगे हुए हैं। तीन HP के Solar हैं ये। तीन HP में यानी कि तीन किलोवाट Solar लगा रखे हैं, जिसमें 335 वाट के नौ प्लेटें लगी हुई है, पांच ऊपर और चार नीचे। और सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न ये है कि बीच में एक प्लेट क्यों लगाई छोटी वाली। ये प्लेट हमारे यहाँ पर आ, ये अपने कैमरा वगैरह लगाने के लिए हैं और साथ में ही लाइट वगैरह लगाएंगे तो उसके लिए ये प्लेट लगाई गई है। तो अभी अपन देख लेते हैं कि पानी कितना दे रही है ये मोटर, और वास्तविक में जो पंप है वो बादलों में चलेगा या नहीं चलेगा। तो किसान साथियों, चलिए मैं यहाँ पर जो नल लगा हुआ है हमारे वहाँ पर आ गया हूँ और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पानी अच्छा खासा आ रहा है पानी के, यानी कि थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा आपका, फिफ्टी परसेंट पानी आएगा यहाँ पर। जैसे बादल नहीं हो रहे होते हैं तब ये पूरा भर के आता है। ये जो ढाई का पाइप है यानी कि पिचहत्तर एम एम का पाइप है वो पूरा भर कर आता है, लेकिन अभी बादल हो रहे हैं तो थोड़ा सा कम आ रहा है। तो चलिए मैं आपको वहाँ पर ले जाता हूँ Sor urja के पास में, और वहाँ पर अपन देख लेते हैं कि जो इसका स्टार्टर यानी कि कंट्रोलर लगा हुआ है उसमें कितना फ्लो पानी का आ रहा है और साथ में आपको कितना लगाना क्या करना है वो भी जानकारी ले लेते हैं अपन। तो किसान साथियों, आपके अगर ट्यूबवेल हो या फिर ओपन वेल हो, वहाँ पर अगर आप Sor urja लगाना चाहते हैं तो Sor urja के लिए आपको सबसे पहले तो ये देखना होगा कि आपका बोरिंग यानी कि ओपन वेल कितने गहराई में है।
जैसा कि मेरा जो बोरिंग है, ट्यूबवेल है, वो चार सौ सैंतीस फीट गहराई है और अभी जो हमारा पाइप वगैरह ये लगा रखे हैं, जो पंप है, वो 50 मीटर पर लगा हुआ है, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 200 फीट तक हमने लगा रखा है। यानी कि जब जब पानी अच्छा है, चालीस पचास फीट पर पानी भरा हुआ हो और उसमें आपके पानी अच्छा है तो आप 200 फीट तक का यानी कि 50 मीटर वाला का हेड लगा दीजिए और तीन HP सेलेक्ट कर दीजिए। तीन HP का खर्चा आता है एक लाख पचास हज़ार से दो लाख रुपए के आसपास। अगर सब्सिडी होती है तो सब्सिडी 30 से 40 परसेंट मिल जाती है, यानी कि लगभग चालीस पचास हज़ार रुपये आपके सब्सिडी मिल जाती है। लेकिन अभी तो कोई कोरोना की वजह से मेरे यहाँ पर कोई सब्सिडी आई नहीं है। जैसे ही सब्सिडी वाला अभी अगर मेरा फाइल वगैरह लग जाती है और उसके बाद सब्सिडी आती है तो वो भी मैं आपको वीडियो बनाकर आगे शेयर करूँगा ज़रूर और बताऊँगा कि वास्तविक में सब्सिडी आती है या नहीं आती है। अभी मुझे कोई विश्वास नहीं है कि इस जो Solar पैनल लगा रखे हैं उसकी सब्सिडी आएगा। काफ़ी सारे जैसे मैंने पाइपलाइन अभी यहाँ पर दबाई है तो पाइपलाइन की भी कोई भी सब्सिडी नहीं आई है, यानी कि सब बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं सारी। आ, बोला था कि पाइपलाइन की भी सब्सिडी आ जाएगा, तो यहाँ से लेकर मैंने वहाँ तक ऊपर तक जहाँ पर आपको झंडा दिखाई दे रहा होगा वहाँ तक मैंने पाइपलाइन दबाई है और लगभग यू देख लो पैंतीस छत्तीस पाइप लेके आया था मैं। चार सौ चालीस रुपये का एक पाइप आया था, कास्ता कंपनी का पाइप था। पाइप तो अच्छे थे लेकिन उसमें भी कोई सब्सिडी अभी नहीं आई है। अगर आपका वाटर लेवल 200 फीट से भी अधिक है तो आप तीन HP मत लगाइएगा, क्योंकि उसमें पानी थोड़ा कम देगा। जितना मतलब हेड की कैपेसिटी है उसके हिसाब से आप लगाएंगे तो आपके काफ़ी फ़ायदा रहेगा। अगर 200 फीट से प्लस है तो आप 5 HP लगाइए और साथ में ही अगर आपके 300 फीट से भी प्लस है तो आप साढ़े सात HP में जाइए। और दूसरी बात है कि Solar Sor urja का जो वाटर पंप है उसको सिलेक्ट करने में आपको पिलाई भी देखनी होती है, यानी कि आपके खेत कितना पिलाना है। जैसे मेरा ये जो खेत है वो तीन बीघे का खेत है, तो ये इजीली दो दिन में पूरा सिंचाई हो जाती है। जब दौरे दौरे ही पिलाने होते हैं तो वो एक दिन में ही सिंचाई हो जाती है। यहाँ तक पिलाई हो जाती है, मिर्च धनिया वगैरह जहाँ तक है वहाँ तक आराम से पिलाई कर दी जाती है। अगर आपके यानी कि तीन HP में अगर आप गेहूँ, मक्का, जो चना, बाजरा ये फसल ही लेना चाहते हैं तो आप इजीली 10 से 15 बीघा आप पिलाई कर सकते हैं। 5 HP की बात करें तो 20 से 25 बीघा आप इजीली पिलाई कर सकते हैं। साढ़े सात HP की बात करें तो आराम से आप 30 से 40 बीघा पिलाई आराम से कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करेगा वाटर लेवल पर और वाटर कितना है आपके ट्यूबवेल में, आपके बोरिंग में।
यहाँ तक कि देखा गया है कि अपने बोरिंग से भी अच्छा कुआँ रहता है, यानी कि कुआँ ज़्यादा गहरा नहीं रहता है और कुएँ में पानी ज़्यादा देती है मोटर। साथ में एक सवाल और था किसानों का कि क्या हम जो ओपन वेल है, कुआँ है, उसमें सबमर्सिबल पंप भी डाल सकते हैं क्या? हाँ, Sor urja के जितने भी पंप डाले जाते हैं वो सबमर्सिबल पंप ही डाले जाते हैं। उसमें थोड़ा सा खर्चा भी कम आता है और फ़ायदा भी अच्छा रहता है, मोटर भी पानी भी अच्छा देती है। तो चलिए थोड़ा सा अपन कंट्रोलर की तरफ मूव होते हैं और देख लेते हैं कि कंट्रोलर की क्या विशेषता है। तो ये मोबाइल स्टार्टर लगा हुआ है शक्ति कंपनी का, और शक्ति कंपनी का मोबाइल स्टार्टर है यहाँ पर। और इसमें एक थोड़े से डिफेक्ट है, अभी ये मोबाइल से रन नहीं हो पा रहा है। ये भी मैंने कंप्लेन की है, तो जल्द ही उन्होंने बोला है कि हम आपका जो कंट्रोलर है उसे हम रिप्लेस कर देंगे। और देख पा रहे होंगे अभी पानी का जो फ्लो है पिचहत्तर लीटर प्रति मिनट के हिसाब से आ रहा है, चौहत्तर पिचहत्तर लीटर। और वैसे जब बादल नहीं होते हैं तब 120 से 150 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ये पानी देता है। यहाँ पर अपन अगर इस स्टार्टर यानी कि कंट्रोलर की बात करते हैं तो ये पूरा यानी कि सॉफ्टवेयर से बना हुआ है, यानी कि इसमें सॉफ्टवेयर जैसे अपना मोबाइल होता है वैसा का वैसा सेम इसका ये है। ये यहाँ पर ये जो स्विच है उससे अपन चालू बंद कर सकते हैं और उसके बाद में यहाँ पर अपन सारी सेटिंग्स वगैरह देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर एंटर पर क्लिक करते हैं। जैसे एंटर पर क्लिक करते हैं अपन तो यहाँ पर स्टेटस दिखाई देता है। स्टेटस में क्या-क्या है वो देख लेते हैं। चलिए स्टेटस पे एंटर कर दीजिए। किसका देखना है अपन को, Solar का स्टेटस देखना है तो एंटर कर दीजिए फिर से। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो Solar पैनल का वोल्टेज है वो दो सौ अट्ठानवे वोल्टेज और उसके बाद में करंट है वो अभी चार एम्पियर और उसके बाद में इसका यानी कि आरपीएम वगैरह सब कुछ यहाँ पर है। और उसके बाद में अपन यहाँ पर स्केप करेंगे यहाँ पर, फिर ड्राइव, मोटर, यहाँ पर सारे स्टेटस देख सकते हैं अपन। पंप, पंप का देख लीजिए आप, पंप कौन सा है, टाइप सबमर्सिबल पंप है। उसके बाद में हेड कितना है इसका, 50 मीटर पर है। और, और उसके बाद में फिर स्किप कर दीजिए आप। स्किप करने के बाद फिर आप कंट्रोलर, कंट्रोल कॉन्फ़िगर, आप कॉन्फ़िगर करना चाहते हो, यानी कि फर्स्ट में अगर कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं अपन तो ये पाँच एच पी, तीन एच पी दोनों में चलता है। ये, ये जो तीन एच पी का होता है वो प-, तीन एच पी में चलेगा, जो लेकिन पाँच एच पी का होता है वो दोनों में ही चल सकता है। बस आपको सेटिंग करनी होती है, सिर्फ मूव कर देना होता है पाँच एच पी तीन एच पी में। अब ये मोबाइल से भी चल सकती है मोटर और ब्लूटूथ के थ्रू भी ज्वाइन हो जाती है ये, और साथ में यहाँ पर सिम डाल दी जाती है और नेटवर्क बराबर आते हैं। तो आप कहीं पर भी दुनिया के किसी भी कोने में जहाँ पर नेटवर्क आते हैं वहाँ से आप इस मोटर को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। यानी कि काफ़ी अच्छा लगा है मेरे को। ये शक्ति का कंट्रोलर है और शक्ति की ही मोटर है जो पाँच साल के वारंटी में आई है। और उसके बाद में जो Solar पैनल लगे हुए हैं आप देख पा रहे होंगे, ये एपीएस कंपनी के Solar पैनल है, ऑस्ट्रेलियन प्रीमियम कंपनी, जो काफ़ी अच्छी लगी है मेरे को। इसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस लगी है मेरे को, मोनो के बराबर इसकी परफॉर्मेंस मिल रही है। और अभी आप देख रहे हैं कि बादल हो रहे हैं और बादल में भी काफ़ी अच्छा पानी दे रही है, तो इससे बढ़कर क्या हो सकता है। किसान साथियों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करके साथ में एक बेल आइकन यानी कि घंटी का निशान आता है उसे ज़रूर दबाएं, क्योंकि आप ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं, जैसे खेती बाड़ी हो गया, Sor urja हो गया, और उसके बाद में Sor urja की संपूर्ण जानकारी Tech Mewadi यूट्यूब चैनल पर भी उपलब्ध है। वहां जाकर आपके एक एक चीज़ आप वहां पर देख सकते हैं और अपन समझ सकते हैं कि पॉली क्या होता है, मोनो क्या होता है, सब कुछ वहाँ पर जानकारी दी गई है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, घंटी दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, वंदे मातरम।